देखिए, क्लास फिफ्थ, आज हिंदी व्याकरण की मैं रीडिंग कराने जा रही हूँ, पहले मैं चेप्टर फर्स्ट की रीडिंग करा चुकी हूँ, अब देखिए आप बिसे सूची, फर्स्ट चेप्टर का नाम था भासा और व्याकरण, अब सेकिंड चेप्टर की बोलते समय हमारे मुख से धुनिया निकलती हैं, धुन वासा की सबसे छोटी इकाई है, वरड तथा वरड माला, वरड वासा की सबसे छोटी धुनिया है, इसे तोड़ा नहीं जा सकता, इसलिए इसे अच्छर कहते हैं, इन अच्छरों के एक सम्हू में क्रम बद्द किया गय और गईद को कोकौते हैं नम्मर एक श्वर, नम्मर दो ब्यन्यन, नम्मर तीन आयोग बहा देखिए श्वर, श्वर के दो प्रकार के श्वर होते हैं, हास श्वर और दीर्ग श्वर अब दिया गया ब्यन्यन, ब्यन्यन देखिए, इसफर्ष ब्यन्यन, अंथस्त ब्यन्यन, उस्म ब्यन्यन, दोत ब्यन्यन, संयुक्त ब्यन्यन, आयोग बहा, आयोग बहा में दो वर्ड होते हैं, अंग और अहा, अब ये स्वर दिये गए, भासा के कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जो बिना किसी के अन बरड की साहता से बोले जाते हैं, इनकी संख्या 11 होती है, इनका उच्चारण करते समय मुख के बीतर की बायू बिना रुकावट के वाहर निकलती है, ये देखिए स्वर आपके 11 होते हैं, छोटा बड़ा छोटी बड़ी, छोटा हूँ बड़ा हूँ, अब ध्यान ने जिन बरड के विना किसी अन बरड की साहता से बोला जाता है, उन्हें स्वर कहते हैं, स्वर दो प्रिकार के होते हैं, हासववर और दीर्वशवर, अब देखिए हासववर, इन स्वरों के उच्चारण में कम समय लगता है, इनकी संख्या 4 होती है, हासवव इन स्वरों को उच्चारण में अधिक समय लगता है, इनकी संख्या साथ है, बड़ा आ, बड़ी इ, बड़ा उ, एसे एड़ी, एसे न, उसे ओगली, उसे औरत, ये आपके दिये गए नीचे नेम लिखे सब्दों के वर्डों को अलग-अलग करके लिखिए, ये आप बु इन्यन, ब्यंजनों का उच्चारण स्वर की सायता से किया जाता है, इनकी संख्या 35 है, ब्यंजनों की संख्या 35 है, इनका उच्चारण करते समय मुह की बायू, जीव, दात, ओंट, तालू, पंठ, आध से टकरा कर बाहर निकलती है, ब्यंजनों को साथ बर्गों में रखा गया है देखिए पहले कावर्ग होता है का खा गा गा इंग्या अगले प्रस्ट पर चावर्ग चलेगा चा चा जा जा या फिर टावर्ग चलेगा टा ठा डा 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 तावर्ग चलेगा ता था दा न दा न पावर्ग चलेगा पा पा वा भा मा अंथस्त या रा ला वा उस्म इसा कुई सब्द आरम नहीं होता है ये सब्द के बीच में आते हैं के चैवेद होते हैं कि शब्रस बेंजन के चारण में जीव मुँंगे किसी ना किसी भाग को सप्ष करती है का से हाथ तक इनकी संख्या 25 है यह इस पर्ष ब्यंजन लिखे हैं आपको यह आप बुक से देख लें पढ़ लें नम्मर दो है अन्थस्थ ब्यंजन इन ब्यंजनों के उच्चारड में मुँझ के किसी बाग से जीव का इस पर्ष पूरी तरह से नहीं होता या जीव मुझ के बागों से बहुत ही हलका सा इसपर्ष करती है इन्हें अन्थस्थ ब्यंजन कहते हैं अन्थस्थ ब्यंजन चार है या रा ला वा अब उश्म ब्यंजन कुछ ब्याणिनों के उच्चारण में बायु तेज गत से मुँं के भागों से रगड कर खाती हुई बाहर निकलती है जिसमें उसमा घर्मी उत्पन होती है इसलिए ऐसे ब्याणिन उस ब्याणिन्न कहलाते हैं। दूस ब्याजन भीचा रहे हैं, सासलयम, सासटपोण, सासफेरा, हाहल, द्वैट्वैन्यन, एक जैसे दो ब्याजनों का परस पर संयुक्त होना, द्वैजन कहलाता है, जैसे लज्जा, डबल जहें, छज्जा, जैसे गुड़्डा, मक्का, बग्गा, कच्चा, ये द्वैट ब्याजन हो गई, अब देखिए संयुक्त ब्याजन, जब दो ब्याजनों के बीच कोई स्वर नहीं होता है, तो उन दोनों को मिलाकर एक लिखते हैं, एक साथ लिखते हैं, ऐसे ब्याजनों को संयुक्त ब्याजन कहते हैं, जैसे का, प्लशा, सटकोण, वरावर छे, जैसे कच्छा, सा, प्लस, रा, प्लस, तर, तर, र, ग, ज, प्लस, या, प्लस, ग, ग, बद, ग, या, आयोग वहां देखिए, ये ना तो स्वर्वते हैं और ना ही गिМ्छन, अंग और अहा अबरण आयोग वहा हैं अंग की मात्रा को अनुनासक कहते हैं और अहा की मात्रा को विशर्ग कहते हैं इनकी ध्वन स्वर तथा व्यन्यन की ध्वन से भिन होती है इसलिए इनका किसी से योग नहीं होता है इसी कारण इनहें आयोग वहा कहते हैं अब देखिए श्वरों की मात्राइं, जब श्वरों को वियन्यन के साथ मिला कर लिखा जाता है, तो श्वरों के स्थान पर स्वर के कुछ निश्चित चिन्नों का प्रियोग किया जाता है, वियन्यन के साथ प्रियोग किये गए स्वर के ये चिन्न स्वरों की मात्राइं कहल प्रियोग देखिए यह आपकी जो सारडी बनी हुई है इसमें देखिए स्वर लिखे हैं मात्राएं लिखी हैं और इनका प्रियोग दिया गया है वो लिखे बरड सब दिन को देखिए अब आप अभ्यास प्रेशन मौखिक प्रेशन पर देखिए सोची और बताई नम्मर एक दिया गया है बरड माला में बरडों की संख्या कितनी होती है इसमें लिखेंगे 52 नम्मर दो अतरिक्त्र बरड कौन कौन से हैं इसमें लिखेंगे डाडा अगले प्रेश्ट पर देखो नम्मर तीन देखेंगे उसम ब्यंजन कौन कौन से हैं सासट कौन सासलगम सासट कौन सासफेरा हा से हल आप नम्मर चार का देखेंगे का और शा से मेल से बनाग बरड कौन सा है यसे कच्छा आप सही बिकल पर सही काच्छन लगाईए ये देखिए आपको बरडों का क्रम्ब बद्य संबू क्या कहलाता है बरड माला बरड माला पर टिक लगाओ नम्मर दो निम लिखित में से कौन सा दीरिक स्वर नहीं है चोटा उ बापे टिक लगाओ नम्मर तीन निम लिखित में से कौन सा हास स्वर है छोटी E आपे टिक लगाईए नम्मर चार निम लिखित में से किस बियन्यन के उच्चारण में मुह से किसी भाग से जीव का सपर्स पूरी तरह से नहीं होता है आपे टिक लगाईए ला अब देखिए रिक्तिस्थान रिक्तिस्थान वरिये ये सब आपको बुक में फिल करने भासा की सबसे छोटी ध्वन वरड कहलाती है इसमें वरड वरा जाएगा नम्र दो छोटे उच्चारण में कम समय लगता है नम्र तीन वो से ओ के उच्चारण में अधिक समय लगता है नम्र चार ग्या एक संयुक्त वरड है नम्र पांच त्रा वरड रा के मेल से बना है अब देख़िए गा निम लिखे स्वरों की मात्रा लिखी आप ये ये स्वर लिखे हैं इनको देखकर मात्रा लिख लेंगे चोटावी गणाशना चोटेओं की बाई नीचे दीए गई है निम लिखित प्रस्ष्णों के उत्तर लिखो ये आपको फिर नोट बुक में लिखना है तो सबसे पहले देगे चैप्टर टू डाल के वर्ड विचार और प्रेश नम्मर एक डालेंगे उस पर लिखेंगे वर्ड विचार के अंतरगत हम किसका अध्यन करते हैं इसका अंसर है वर्ड सब्द तथा वाक्य के आकार वेद रूप वर्ड विचार के अंतरगत अध्यन करते हैं नम्मर दो कुश्य नम्मर दो है जो वर्ड सुतंत्र रूप से बोले जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं इसका अंसर है जो वर्ड सुतंत्र रूप से बोले जाते हैं उन्हें स्वर कहते हैं नम्मर तीन हासे स्वर ए कुष्य звонer नम्मर 4 दोight वियंजन एवं संयुक्त वियंजन पैसा एंसतों हों गाइए इसका पुषै कि यह गुष्य को याइवक प्या खा 2 वियंजन के बीच वियंजन होंब उन दोनों को मिला कर एक साथ लिखते हैं, ऐसे वियंजनों को संयुक्त वियंजन कहते हैं, नमबर पांच, कुछ नमबर फाइब, मात्रा से आप क्या समझते हैं, इसका अंसर देखी, जब स्वरों को वियंजन के साथ मिला कर लिखा जाता है, तो स्वरों के स्थान पर स्वर कि कुछ निश्चे चिन्नों का प्रियोग किया जाता है भीएंजनों के साथ प्रियोग किये गैस्वर के ये चिन्न स्वरों की मात्राओं कहलाते हैं ये आपको चैप्टर नममर टू डाल के फिर नोटबख पर प्रशनुत्तर सांथ मासंदर लिखने हैं और आगे मैं थर्ड चैप्टर अगले वीडियो में कराऊंगी